Ileana D'cruz ने की अपने नन्हे से शहजादे की तस्वीरें शेयर। इसी बीच में सोशल मीडिया पे उठने लगे सवाल कि बच्चे का बाप कौन है। नमस्कार, आप देख रहे हैं India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ प्रिया। आपको बता दें, अगस्त एक को इलियाना डिक्रूज की ज़िंदगी में एक खुशी का लम्हा आया जब उनकी ज़िंदगी में उनके नन्हे से शहजादे ने जन्म लिया। आपको बता दें, इलियाना ने इस नन्हे से शहजादे की तस्वीर शेयर करते हुए सोशल मीडिया पे कुछ चीज़ें भी लिखी और इस छोटे से शहजादे की तस्वीरें लिखते हुए उन्होंने अपना जो कितनी खुशी है उन्हें उसके बारे में कुछ बातें बोलते हुए अपनी खुशी को अपने फैंस के साथ शेयर करा। अगर बात करें पिक्चर के बारे में, इसमें दिखाई दे रहा है एक छोटा सा बच्चा जो कि बहुत ही ज़्यादा छोटा है और इसके नीचे उन्होंने उसकी बॉर्न डेट और नाम भी लिखा है जिसका नाम के ओ ए फ्योनेक्स लिखा है। अब फिनोक्स जो होता है वो एक बर्ड होती है जो कि अपनी राख से ही बनती है और अपनी राख में ही मिल जाती है, यानी कि वो बर्ड कभी मरती नहीं है, वो मरने के बाद राख बनती है और दोबारा से उस राख में से एक और नई बर्ड निकल जाती है। इसी नाम को लेके जो है इलियाना ने इस नाम को रखा है और इसी के साथ इस पिक्चर को शेयर करते वक्त उन्होंने ये भी लिखा कि मेरा कोई भी शब्द इस खुशी को एक्सप्लेन नहीं कर सकता। हमारी ज़िंदगी में एक नन्हा सा डार्लिंग बॉय आ चुका है और मेरा दिल बहुत ही ज़्यादा खुश है। मगर इस खुशी के मौके को जब उन्होंने अपने फैंस के साथ शेयर करा तो फैंस ने उठाने लग गए कई सारे सवाल उनके इस खुशी के मौके पे। जी हाँ, जब उन्होंने सोशल मीडिया पे अपने बच्चे की तस्वीर अपलोड करी तो फैंस के सवालों के बौछार हो गई उनके ऊपर। कुछ लोगों ने कहा कि पापा को भी न्यूज़ दे दो, कुछ लोगों ने कॉन्ग्रेचुलेशन तो कहा मगर ये भी कहा कि पापा कौन है, तो कुछ लोगों ने कहा कि ये बड़े लोग हैं, सब कुछ चलता है। कुछ लोगों ने फिर से कॉन्ग्रेचुलेट किया, कुछ लोगों ने शादी को लेकर सवाल पूछे तो कुछ लोगों ने फिर से बाप के ऊपर उंगली बिठा दी। आपको क्या लगता है इलियाना डिक्रूज़ की ये जो खुशी है उसके बारे में आपको क्या लगता है? आप इस पूरी खबर के बारे में क्या सोचते हैं और जिस तरीके से लोग उनको लेके, उनके बच्चे को लेके रिएक्ट कर रहे हैं, इसको लेके आपका क्या ओपिनियन है? कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं।